नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल जोतिश ग्रंथ गंगा में। प्रार्थना इस प्रकार से है, आज मंगलवार है, महावीर का वार है, ये एक सच्चा दर्बार है, सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेडापार है। अगेर रखा है, गरीबी, दरिदरता आपके पीछे पड़ी हुई है, तो अब आपको घबराने की जरूरत नहीं है। क्योंकि आपको हम एक ऐसा असरदार उपाय बताने जा रहे हैं, जिसको अगर आप अपना लेते हैं, तो निश्चित रूप से आपके जीवन काल में सकारात्मक उर्जा आ जाएगी। आपके जीवन काल में जो भी कार्य आप करेंगे, उसमें आपको सफलता मिलना शुरू हो जाएगी। इतनी खुशियां आएंगी जिसकी आपने कभी कलपना होगी, दोस्तों होता क्या है कि आप बहुत महंत करते हैं, परिश्रम करते हैं, परन्तु आपको उसका फल नहीं मिल पाता है। आप यही चाहते हैं कि आप आसानी से धन कमा लें और अपने घर को सुख, समरिधी, एश्वर्य की प्राप्ती दे। लेकिन खुश और धन दौलत तो बहुत दूर की बात है। रोज मर्रा की जिंदगी में इस्तिमाल होने वाली चीजे भी आप बड़ी मुश्किल से खरीद पाते हैं। इसकी वज़ह क्या होती है? इसकी वज़ह ये होती है, नकारात्मक शक्तियां का प्रभाव दोस्तों आपको ये बात शायद पता ना हो लेकिन होता क्या है कि आपके जीवन काल में जब आप कुछ अच्छा कर रहे होते हैं, आपके पास धन का आगमन हो रहा होता है। आपके दोस्त या नातेदार रिष्टेदार पडोसी पडोसी ऐसी नकारात्मक शक्तियों से आपको देख लेते हैं या ऐसी नजरों से आपको देख लेते हैं कि आपको एक बुरी नजर लग जाती है। काला जादू आपके पीछे पड़ जाता है, तो आप जो उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं, काले धागे का या उपाय कर आप कर लेते हैं दोस्तों आपके लाखों शत्रूओं एक तरफ खड़े हो, वो आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएंगे, वो आपके सामने घुटने टेक देंगे आपके जीवन काल में अगर धन आना बंध हो गया था, धन का आगमन बहुत तेज हो जाएगा, इतना धन आएगा जिसका आपको अंदाजा भी नहीं है आपका जो दुरभाग्य है, वो भाग्य में बदल जाएगा, और सबसे जरूरी चीज़ दोस्तों अगर आपके घर में कोई ऐसा व्यक्ति है, जिसको कोई रोग लगा हुआ है, जिसका आप इलाज करा करके ठक गए हैं, परन्तु उसका कोई लाभ आपको नहीं मिल रहा है तो दोस्तों यकीन मानिये काले धागे का एक ऐसा उपाय है, जिसको अगर आपने सिर्फ सही तरीके की साधना से कर लिया, तो कितना ही बड़ा रोग हो वो चुटकियों में खत्म हो जाएगा। आप ये उपाय करके देख लीजिये, अगर नहीं ठीक होता है, तो आप आकर हमारे चैनल को अनसब्सक्राइब कर दीजियेगा क्योंकि दोस्तों ये जीतने भी आपको उपाय बताय जा रही हैं। ये लोग कर चुके हैं और लोगों ने बताया कि उसको इनका रिजल्ट मिला है, तो इसलिए इस वीडियो को आप लोग अपने अपने पूरे परिवार के भले के लिए देख लीजिये। लास्ट तक अंत तक समय निकाल करके देख लीजिये और यकीनन आपके जीवन में एक ऐसा बदलाव आने जा रहा है, जिसका आपको अंदाजा भी नहीं है, जिसकी आपने कभी कलपना नहीं की होगी। दोस्तों अब बहुत ध्यान दीज जो हम आपको बताने जा रएं हैं, पहले आपके पास धन आ रहा था, फिर धन आना बंध हो गया था। इसके कई कारण हो सकते हैं। जैसे या तो आपके घर अपके घर पर नकारात्मक शक्तियां हैं, या तो आपके घर पर रोज लडाई, जगड़ा, कलश होता है। आपक तरीके की दिक्कतों से छुट्टी पा सकते हैं। मतलब आपकी कोई भी मनोकामना है। पहले तो आप वीडियो लाइक कर दीजिये ताकि दोस्तों हमको भी थोड़ा प्रोचसाहन मिल सके। आप लोगों तक अच्छे अच्छे वीडियो लाने के लिए और इस वीडियो को लास्ट तक अंट तक देखेगा। इसलिए कोई कौपी ले लीजिये। पैन ले लीजिये जितनी भी क्रियाएं आपको बताई जाएंगी। इनको कहीं लिख लीजिये क्योंकि दोस्तों हिंदू प्राणों में एक बात कही गई है। आप अगर तांत्रिक के पास जाएंगे, किसी शास्त्री के पास जाएंगे, किसी एस्ट्रॉलजर के पास जाएंगे। और उससे कहेंगे कि हमारे लिए पूजा कर दो तो वो पूजा आपके लिए कर देगा, लेकिन आपको उसका जो फल मिलेगा वो थोड़ा रुक रुक के मिलेगा और समय के बाद मिलेगा। लेकिन अगर आप किसी पूजा को किसी साधना को सिध्ध कर देते हैं और विशेश दिन पर सिध्ध कर देते हैं तो निश्चित रूप से आपको उसका फल मिल जाएगा दोस्तों मंगलवार का दिन होता है इसको चमतकारी दिन कहा गया है यहां हनुमान जी महाराज का दिन होता है हनुमान जी महाराज कल्युग के एक मात्र ऐसे जीवित देवता हैं जिनके सामने अगर कोई भी उपाय किया जाए तो वो तुरंत ही उस उपाय का हमें परिनाम दे देते हैं और काले धागे का उपाय एक ऐसा उपाय है जो कभी खाली जाता ही नहीं है समझिएगा इस बात को हम क्या बोल रहे हैं काले धागे का उपाय खाली जाही नहीं सकता है बस आपको इसको सही तरीके से करना वो करना कैसे वो हम आपको बता नहीं रहा है इसलिए बहुत ध्यान से सुनेगा जितनी भी जानकारी आपको दी जा रही है और अभी तक आपने विडियो लाइक नहीं किया है। विडियो लावर्ण सही हो जाए तो ये मनोकामना पूर्ती के लिए हम आपको बताने जा रहे हैं। गादाएं चरण बहुत ध्यान दीजिये गादाएं उनका जो पाव है उसमें आपको काले धागे को छुवाना है। छुवाने के बाद जो उसमें सिंदूर लगाना है फिर उसकी एक गांठ बांध देनी है। फिर अपनी एक मनोकामना बोलनी है। इस प्रकार से आपको साथ गांठे लगाने और साथ मनोकामना बोल सकते हैं। अब आपने यह कर लिया जब साथ गांठ लगा लीजिये तो मन ही मन आपको ग्यारा बार हनुमान 40 का पाठ करना होगा। लेकिन दिक्कत यह है बहुत से लोगों को हनुमान 40 आता नहीं तो आप लोग क्या करेंगे। तो आपको बता दे आप लोगों को ओम हनुमते नमह का जाब करना है। एक हजार एक बार ये साथ गांठे लगाने के बाद आपको एक हजार एक बार या तो ओम हनुमते नमह का जाप करना है या ग्यारह बार आपको हनुमान चालिसा का पाठ कर लेना है फिर आपको ये करना है कि ये जो आपने काले धागे में साथ गांठे लगाई है हनुमान जी के दाये चरण से सिंदूर लगा लगा के इसको घर पर लाइए किसी लाल कपड़े में बांध करके मौलिक धागे से पैक करके दीजिए और अपने कमरे में रख दीजिए आप जीस भी कमरे में बैठते हैं वहाँ पर इसको रख दीजिए बस इतना कर दीजिए यकीनन दोस्तों जो भी आपकी मनोकामना होगी वो हनुमान जी के आशिरवाद से पूरी हो जाएगी लेकिन याद रखिएगा दोस्तों मनोकामना पूर्ती के लिए जो उपाय किया जाता है इसमें फिर आपको तामसिक भोजन छोड़ देना पड़ता है मतलब जब तक आपकी मनोकामना पूरी ना हो जाए तब तक आप तामसिक भोजन नहीं कर सकते हैं तामसिक का मतलब है नौन वेज, मदिरा, गुटका, पान मसाला तभी इस उपाय को कीजिएगा जब आप तामसिक भोजन छोड़ सकते हैं क्योंकि आपने यहाँ मनोकामना पूर्ती का उपाय कर लिया और इसके बाद अगर आपने तानसिक भोजन कर लिया तो आपको हनुम मान जी का क्रोध जेलना पड़ेगा दूसरा उपाय है दोस्तों घर में नकारात्मक शक्तियां को खतम करने के लिए अब मान लीजिए आपके घर पे रोल लड़ाई जगडा होता है आपके घर का वातावर्ण अच्छा नहीं रहता है आपके खुद के घर के लोग हैं जो वो ये कहने लग गए है कि ये घर तो नर्क जैसा हो गया है तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए तो मान के चलिए एक ऐसा उपाय है जीसको अगर आप कर लेते हैं तो आपके घर का वातावर्ण बड़ा अच्छा हो जाएगा आपके घर में रोल लड़ाई जगडा जो हो जाता है वो बंध हो जाएगा एक बड़ा सरल उपाय बताया गया है हमारे वास्तु शास्त्र में तो ऐसे के लिए आपको यह करना है किसी भी हनुमान जी के मंदिर चली जाएए मंगलवार के दिन हनुमान जी के मंदिर जाएए वहाँ पर एक काला धागा लीजिए काले ध पड़े को आपको बांध देना है। एक ऐसा उपाय है जीसको अगर आप लोग कर लेते हैं तो दोस्तों यकीनन यकीनन दोस्तों आपकी नौकरी लग जाएगी। आप मान के चलिए आप नौकरी के लिए बहुत प्रयास कर चुके हैं। तूट चुके हैं नौकरी का प्रयास के चक्कर में तो हम ये नहीं कह रहे हैं कि आप नौकरी की तयारी नहीं कर रहे हैं तो आपकी नौकरी लग जाएं हम ये कह रहे हैं नौकरी की तयारी कर रहे थे नौकरी नहीं लग पा रही थी तो नौकरी लग जाएगी तो ये उपाय बहुत आसान सा है, लेकिन इसके लिए जो साधना आपको करनी है, वो बहुत ही कठिन साधना है, तो करना ये आपको की आपके काला धागा लेना है हनुमान जी के मंदिर जाना है हनुमान जी के मंदिर जाने के बाद आपको 21 बार हनुमान 40 का पाठ करना है ध्यान रखिएगा 21 बार हनुमान 40 का पाठ करना है आपको हनुमान 40 नहीं आता है तो 2001 बार ओम हनुमते नमह का जाब करना है आपको ये काला धागा धारन कर लेना है काला धागा हनुमान जी के दाएं चरण में छुआ करके आपको धारण कर लेना किसी पुजारी से बंधा लेंगे तो बहुत ही शुब है काले धागे को उदाहरण कर लीजिए निश्चत रूप से दोस्तों आपकी नौकरी ज़रूर लगेंगी लेकिन ध्यान दीजिएगा इसमें सबसे बड़ी बात ये है कि ये काला धागा धारण करने के बाद आप तामसिक भोजन नहीं खा सकते हैं तामसिक मतलब जैसे आप लोग जा नहीं रहे हैं शराब, मदिरा, नौन वेज नहीं खा सकते हैं और इस काले धागे को धारण करने के बाद आप नौकरी की तयारी में लग जाए जो भी बाधाएं आ रही थी आपके उपर वह बाधाएं खत्म हो जाएगी और दोस्तों ये जो उपाय हमने आपको बताया उपाय कई IAS, PCS बड़े बड़े अफसर कर चुके हैं दोस्तों ये जितनी भी आपको उपाय बताय जा रही हैं ये ऐसे वैसे उपाय नहीं है ये वास्तु शास्त्र से ढूंडे जाए उपाय बताया जा रहा है आपको इसलिए दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक अंत तक देखेगा और अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं किया है तो तुरंत ही वीडियो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अब आपको जो हम उपाय बताने जा रहे हैं वो उपाय से आपका राहु के तु बड़ा अच्छा हो जाएगा आप सुनिएगा जो आपको उपाय बताने जा रहे इससे पहले आपसे निवेदन था कि आपने वीडियो लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए तो करना क्या है? आपको काले धागे का एक बड़ा सा उपाय बताया गया है हमारे हिंदू प्राणों में कि अगर आपके राहो के तु अच्छे नहीं है तो आपको सिर्फ यह करना है कि ये काला धागा लेना है काला धागा लेने के बाद अपने घर की छट पर मंगलवार के दिन चले जाना है सुर्यास्ट के बाद एक पूर्व दिशा की तरफ आपको घी का दीपक जलाना है आपको हनुमान चालिसा साथ बार पढ़ना है और काला धागा जो होगा उसको किसी काली पोटली में डाल दीजिए मौली धागे से बांध दीजिए और अपने घर की छट पर रख दीजिए अपने घर की छट पर रखकर कहीं बांध देंगे तो ठीक है वरना किसी भारी चीज से दबा दीजिए आखिर घर की छट पे ही आप ये उपाय क्यों करेंगे तो आपको बता दें कि किसी भी व्यक्ति का जो राहुकेतु होता है वो उसके छट पर वास करता है ध्यान रखिएगा हर मंगलवार को अपने घर की छट को साफ कर दिया कीजिएगा क्योंकि राहुकेतु तभी आपके घर पर वास करने आएंगे जब चट साफ होती है तो अगर आप ये उपाय करते हैं तो निश्चित रूप से जो आपके राहुकेतु हैं वो अच्छे हो जाएंगे और आपके जीवन काल से हर परेशानी चली जाएगी दोस्तों अगर आपके परिवार के किसी सदस्य को नजर लग गई है किसी की बुरी नजर का दोश लगने के सारे लक्षन दिख रहे हैं तो उस व्यक्ति के बाजू में विशेश तौर पर इस काले धागे को बांधना ही चाहिए दोस्तों वैसे तो ये उपाय तुरंट असर दिखाना शुरू कर देता है लेकिन अगर आपको लगे कि इसके प्रभाव में कमी है ये उतना असर नहीं दे रहा है तो हर शनिवार को या मंगलवार को एक दिन आपको उसी काले धागे को मंदिर ले जाकर फिर से अभिमंतरि दोस्तों नकारात्मक चीजों का प्रभाव बहुत ज्यादा होने पर इस तरह से धागे की फिर से शक्ती बढ़ाने का काम करना पड़ता है अगर आप उस दिन मंदिर जा नहीं सकते हैं तो आप जब भी घर में धूप दीप करते हैं तब उस धागे को दीप के उपर से साथ बार घुमा कर मंतर बोल देंगे तो उस धागे की शक्ती पुनरजीवित हो जाएगी बहुत ही प्रभावशाली, अत्यंत असरकारी उपाय है, ये कितनी भी बुरी परिस्थितियों में आप गिर गए हो, ये आपको उसमें से उबार लेता है ऐसा कहा जाता है कि कई बार कई चीजें आपको ठीक नहीं कर पाती है वहाँ एक छोटा सा काला धागा आपको कई सारी परिशानियों से बचा सकता है तो दोस्तों ये विडियो अगर आप लोगों ने अंत तक देखा है तो आप लोगों से निवेदन है कि विडियो लाइक किये बिना मत जाईएगा और कमेंट बॉक्स में जय हनुमान जी महाराज की लिख दीजिएगा